Welcome to Care4Studies. तो हम Science के 4 चैप्टर ऑलरेडी पढ़ चुके हैं और हमने उनका रिवीजन भी सेल्फ असेसमेंट टेस्ट के थ्रू कर लिया है। अगर आपको सेल्फ असेसमेंट टेस्ट देने हैं तो उनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, बाकी आपको उनका लिंक ऊपर आई बटन में भी दिख जाएगा। अब हम स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट चैप्टर जो कि है chapter number 5, separation of substances. So let us start with the overview of the chapter. तो इस चैप्टर में ये सभी टॉपिक्स हैं जिसमें से आज की क्लास में हम Method of Separation पढ़ेंगे। इससे पहले की जो दो टॉपिक्स हैं उन पर हमने ऑलरेडी वीडियो बना दी है। अगर आपको वो वीडियोस देखनी है तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ। तो स्टार्ट करते हैं अपने टॉपिक के साथ जो है Method of Separation. अब बहुत सारे तरीके हो सकते हैं किसी भी मिक्सचर को, किसी भी चीज़ को सेपरेट करने के, लेकिन अब वो Method of Separation इतने सारे हैं तो हमें कौन सा पता चलेगा कि किस मिक्सचर के लिए हमें कौन सा मेथड यूज़ करना है। तो जो भी मेथड हम यूज़ करेंगे किसी भी मिक्सचर को सेपरेट करने के लिए, वो डिपेंड करेगा कि जो मिक्सचर के कंपोनेंट्स हैं वो कंपोनेंट्स का साइज़ क्या है या वो किस फिजिकल स्टेट में है। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जो प्रॉपर्टी होती है कंपोनेंट की, वो डिसाइड करती है कि हम कौन सा Method Separation का यूज़ करेंगे किसी भी मिक्सचर के कंपोनेंट्स को अलग अलग करने के लिए। तो मैंने आपको अभी बताया कि हम जो भी सेपरेशन मेथड यूज़ करें वो किस पे बेस्ड होता है। वो बेस्ड होता है कि हमारे पास मिक्सचर का कौन सा टाइप है। तो मिक्सचर बेसिकली तीन तरह के हो सकते हैं। पहला हो सकता है जहाँ पे जो कंपोनेंट्स हैं वो सॉलिड हो, मतलब वो solid in solid type mixture हो। सेकंड हो सकता है solid in liquid mixture. तो इसमें क्या होता है, कुछ कंपोनेंट सॉलिड होते हैं, कुछ कंपोनेंट लिक्विड होते हैं। इसी तरह जो लास्ट टाइप है मिक्सचर का वो है लिक्विड इन लिक्विड। तो यहाँ पे दो या उससे ज़्यादा लिक्विड आपस में मिक्स होते हैं। तो अगर फर्स्ट टाइप का मिक्सचर है हमारे पास, मतलब अगर हमारे पास ऐसा मिक्सचर है जिसमें जितने भी कंपोनेंट हैं वो सिर्फ सॉलिड हैं, तो हम क्या यूज़ करेंगे, हम या तो हैंड पिकिंग यूज़ कर सकते हैं एज अ सेपरेशन प्रोसेस, या फिर हम थ्रेशिंग यूज़ कर सकते हैं, विनोइंग यूज़ कर सकते हैं या सीविंग यूज़ कर सकते हैं। अब ये डिटेल में हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे कि हैंड पिकिंग क्या होता है, थ्रेशिंग क्या होता है, विनोइंग क्या होता है या सीविंग क्या होता है। आज की क्लास में हम सिर्फ ये पूरा फ्लो चार्ट पढ़ेंगे कि कैसा, किस टाइप के मिक्सचर में आप कौन सा सेपरेटिंग प्रोसेस यूज़ करोगे, आज हम यही पढ़ेंगे। तो नेक्स्ट, अगर हमारे पास solid in liquid, अगर ये वाला हमारे पास मिक्सचर है तो ये मिक्सचर भी दो तरह का हो सकता है। अब ऐसा भी हो सकता है कि जो सॉलिड है वो लिक्विड में सॉल्यूबल हो, मतलब जो सॉलिड है वो घुल जाता हो लिक्विड में। और ऐसा भी हो सकता है जो मिक्सचर है उसमें जो सॉलिड है वो लिक्विड में घुलता ही ना हो, वो इनसॉल्युबल सॉलिड हो। तो दोनों के लिए अलग अलग तरह के मेथड हम यूज़ करेंगे सेपरेशन के लिए। अब फर्स्ट केस में हम इवेपोरेशन का यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि एक एग्जांपल मैं आपको देती हूँ। अगर हम सॉल्ट वाटर लें, उसमें से अगर हमें अलग अलग करने हैं कंपोनेंट तो हम इवेपोरेशन का यूज़ कर सकते हैं। इसी तरह अगर हमें insoluble solid in liquid इस टाइप का अगर हमारे पास मिक्सचर है तो हम ये सारे सेपरेशन टेक्निक यूज़ कर सकते हैं। जैसे हम फिल्ट्रेशन कर सकते हैं, सेडिमेंटेशन भी यूज़ कर सकते हैं हम, sedimentation and decantation. Similarly loading भी एक सेपरेशन टेक्निक है जो हम परफॉर्म कर सकते हैं। इसी तरह चर्निंग या फिर सेंट्रीफ्यूगेशन, तो ये वाला मेथड भी हम यूज़ कर सकते हैं इस केस में। तो ये सभी को हम डिटेल में आगे की क्लासेस में पढ़ेंगे। लास्ट तरह का मिक्सचर है लिक्विड एंड लिक्विड। अब ये जो मिक्सचर है ये भी दो तरह के हो सकते हैं। पहला ऐसा हो सकता है कि जो दोनों लिक्विड हैं वो मिसिबल हो, मतलब आपस में मिक्स हो जाते हों। ऐसा भी हो सकता है कि जो लिक्विड्स हैं वो आपस में मिक्स नहीं होते हों, वो इमिसिबल लिक्विड्स हों। तो दोनों के लिए अलग अलग तरह की सेपरेशन टेक्निक हम यूज़ करते हैं। तो जो पहला केस है जहाँ पर दो या उससे ज़्यादा लिक्विड्स मिसिबल होते हैं उसमें हम यूज़ कर सकते हैं डिस्टिलेशन प्रोसेस। और सेकंड केस जहाँ पे लिक्विड मिक्स नहीं होते
वहाँ पर हम यूज़ कर सकते हैं सेपरेटिंग फनल। तो ये एक पूरा ओवरव्यू है कि अगर आपको किसी भी तरह का मिक्सचर आ गया तो आप उसमें कौन सा सेपरेटिंग मेथड या कौन सा सेपरेटिंग प्रोसेस यूज़ करोगे। तो अगर आपको solid in solid mixture मिला है तो आप पहले वाले प्रोसेस यूज़ करोगे, solid in liquid मिला है तो यहाँ पर जो फ्लो चार्ट में दिए हैं आप वो यूज़ करोगे, और लिक्विड इन लिक्विड है तो उसमें आप डिस्टिलेशन और सेपरेटिंग फनल इसका यूज़ करोगे। तो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ये जो टेबल है ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इससे आपको इजीली पता चल जाता है कि अगर आपका मिक्सचर इनमें से किसी भी टाइप का है तो आप कौन सा सेपरेटिंग मेथड यूज़ करोगे।
So thank you for watching. आज की क्लास के लिए सिर्फ इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, इसे शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें and hit the bell icon, जिससे हम जब भी एक नई वीडियो डालें तो आप तक नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे। Thank you. आप अपने डाउट्स, सजेशंस और आपको जिस भी टॉपिक पर वीडियो चाहिए हमें कमेंट करके बताएं।